मरने से पहले आखिरी दिनों में शरीर देता है ये संकेत मरने से पहले अंतिम दिनों में शरीर कई संकेत देता है जो दर्शाते हैं कि व्यक्ति अपने जीवन के अंत की ओर बढ़ रहा है ये प्रक्रिया प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग-अलग हो सकती है लेकिन सामान्य तहा कुछ लक्षन और संकेत होते हैं जो आम तौर पर दिखाई देते हैं यहां हम उन संकेतों पर विस्तरित चर्चा करेंगे जो किसी व्यक्ति के जीवन के अंतिम दिनों में दिखाई देते हैं कहानी शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए शुरू करते हैं भूख और प्यास में कमी मरने के अंतिम दिनों में व्यक्ति की भूख और प्यास में कमी आ जाती है शरीर की उर्जा की आवश्यक्ता कम हो जाती है और खाने पीने की इच्छा घट जाती है व्यक्ति कम खाता पीता है और कभी कभी पूरी तरह से खाना पीना छोड़ देता है ये शरीर के अंगों की धीमी हो रही क्रिया शीलता का संकेत है थकान और कमजोरी भी जीवन के अंतिम दिनों में प्रमुख संकेत होते हैं व्यक्ति आसानी से ठक जाता है और उसे बिस्तर से उठना भी मुश्किल हो जाता है ये इस बात का संकेत हो सकता है कि शरीर अपनी उर्जा को बचाने की कोशिश कर रहा है और धीरे धीरे अपने काम करना बंद कर रहा है सांस लेने में कठिनाई जिसे चिकित सकीय भाशा में डिस्पनिया कहा जाता है भी मृत्यू के निकट संकेतों में से एक है व्यक्ति को गहरी और तेज सांसे लेनी पड़ती है और कभी कभी ये प्रक्रिया अन्यमित हो जाती है ये शरीर के ऑंकसीजन की जरूरत और उसकी पूर्ती के बीच असंतुलन का परिणाम हो सकता है शरीर का तापमान और रंग में बदलाव शरीर का तापमान सामान्य से कम या अधिक हो सकता है त्वचा का रंग भी बदल सकता है जैसे कि पीलापन, नीला या धूसर होना हाथों और पैरों में ठंडापन आ सकता है और ये भी संकेत हो सकता है कि शरीर का रक्त संचार धीमा हो रहा है मान्शिक्स थिती में परिवर्तन जीवन की अंतिम दिनों में व्यक्ति की मानसिक स्थिती में भी परिवर्तन आ सकता है। भ्रह्म, चिंता, अवसाद या अत्यधिक नींदाना आम संकेत हो सकते हैं। कभी-कभी व्यक्ति अपने आस-पास की लोगों और घटनाओं को पहचानने में कठिनाई महसूस करता है और आत्म संबाद में उलज सकता है। पेशाब और मल में परिवर्तन मरने के अंतिम दिनों में शरीर के द्रव संतुलन में परिवर्तन होता है। पेशाब की मात्रा में कमी आ सकती है और इसका रंग गहरा हो सकता है। इसके साथ ही मल की गती भी बदल सकती है और कब्ज या अतिसार जैसी समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। सामाजिक संबंधों में कमी जीवन के अंतिम चरण में व्यक्ति आम तोर पर सामाजिक संबंधों में कमी करता है। वह अकेले रहने की प्रवृत्ति दिखाता है और अपने प्रियजनों से भी दूर हो सकता है। ये उसके शारीरिक और मानसिक ठकावट का परिणाम हो सकता है। द्रिष्टी और श्रवण में परिवर्तन कई बार जीवन के अंतिम दिनों में व्यक्ति की द्रिष्टी और श्रवण क्षमता में कमी आ जाती है। उसे देखने और सुनने में कठिनाई हो सकती है। ये संकेत शरीर के अन्य अंगों की तरह ही इंद्रियों की धीमी हो रही क्रिया शीलता का हिस्सा हो सकता है। चेतना की हानी जीवन के अंतिम दिनों में व्यक्ति की चेतना धीरे-धीरे कम हो सकती है। उसे लंबे समय तक नींद आ सकती है और वह अर्ध चेतन या बेहोशी की अवस्था में रह सकता है ये संकेत होता है कि शरीर और मस्तिश्क की गतिविधियां धीरे-धीरे बंध हो रही है दर्द और बेचैनी अंतिम दिनों में व्यक्ति को दर्द और बेचैनी का अनुभव हो सकता है ये दर्द शारीरिक हो सकता है जो शरीर के किसी हिस्से में महसूस होता है इसके लिए डॉक्टर द्वारा निर्धारित दर्द निवारक दवाओं का उपयोग किया जा सकता है देखभाल और समर्थनिं संकेतों के अनुभव के दौरान व्यक्ति को देखभाल और समर्थन की आवश्यक्ता होती है उसके प्रियजन और स्वास्थ सेवा कर्मी ये संकेत व्यक्ति के प्रिय जनों को यह समझने में मदद कर सकते हैं कि समय निकट है और उन्हें उचित देखभाल और समर्थन प्रदान करने में सक्षम बनाते हैं ये समझना महत्वपूर्ण है कि ये प्रक्रिया प्राकृतिक है और व्यक्ति को शांती और सम्मान के साथ विदा देना आवश्यक है